Hey guys, hello everyone, this is Jyotsna Tiwari and welcome to psc wallah। जी हाँ बच्चा, स्वागत है आप सभी का psc wallah पर, जहां पर मैं ज्योत्सना तिवारी आपकी जीके फैकल्टी आप सभी का स्वागत करती हूं आज के इस बेहतरीन सेशन में। तो जैसा कि आपको पता है बच्चा कि ये एक सीरीज हम लेकर के आए हैं, फेमस पर्सनैलिटी या इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज की सीरीज है, जिसमें कि उत्तर प्रदेश की सारी ही इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज का हम डिस्कशन करेंगे। साथ ही हम ये भी डिस्कस करेंगे कि इस पर्टिकुलर पर्सनैलिटी के बेस्ड पर क्या विगत वर्षों में आपके एग्जाम में किसी प्रकार का कोई क्वेश्चन रेज हुआ है, कोई क्वेश्चन पूछा गया है या नहीं। तो इसी के बारे में आज का ये सेशन है। तो चलिए बिना समय गवाए हुए बढ़ते हैं सेशन की तरफ और देखते हैं कि क्या कुछ नया और क्या कुछ इंटरेस्टिंग है आज के इस सेशन में। तो जैसा कि आपको पता है, इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज का लेक्चर नंबर फोर है जो आज हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। और ये आपके यूपीपीसीएस या फिर आप बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो दोनों के लिए बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए बढ़ते हैं सेशन की तरफ, देखते हैं क्या कुछ नया है। इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज की बात करेंगे तो आज की जो इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है जिनका हम यहाँ पे डिस्कशन करने वाले हैं वो है motilal nehru। आप देख सकते हैं motilal nehru का डिस्कशन करेंगे। इससे पहले हमने जवाहरलाल नेहरू के बारे में डिस्कस किया था और अब उनके पिताजी के बारे में डिस्कस करने का समय आ चुका है। तो चलिए बढ़ते हैं सेशन की तरफ। motilal nehru की कुछ उपलब्धता मैं आपको बताना चाहूंगी। तो देखिए, जैसा कि मैं आपको बताऊं, जवाहरलाल नेहरू की तरह ही motilal nehru ने भी <clears throat> देश की आज़ादी में या देश के स्वतंत्रता आंदोलन में काफ़ी अहम रोल प्ले किया है, या यूं बोले हम कि अंग्रेज़ों से आ, क्या दो दो हाथ करने के लिए ये भी इनका भी एक बहुत बड़ा योगदान रहा है। और काफ़ी ज़्यादा जब भी हम बात करते हैं जवाहरलाल नेहरू जो कि हमारे देश के पहले प्राइम मिनिस्टर थे, तो हमारे देश के जो पहले प्राइम मिनिस्टर थे जवाहरलाल नेहरू, उनके पिताजी भी हैं ये, तो इसलिए और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है इनके बारे में पढ़ना या डिस्कस करना। तो चलिए बढ़ेंगे और देखेंगे कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें इनके बारे में कि क्या कुछ नया रहा है, क्या कुछ रहा है। तो जैसा कि आपको पता है कि जिस तरह से, जैसे कि हमने जवाहरलाल नेहरू पढ़ा और वहां पे हमने देखा था कि जवाहरलाल नेहरू जी के बारे में जो हमने पढ़ा तो हमने वहां पर यह देखा था कि आप वो एक काफ़ी अच्छे वकील थे, लॉयर थे, एक समाज सेवक थे, ठीक है। और साथ ही वो एक मतलब काफ़ी सारी उनकी पर्सनालिटी के बारे में हमने डिस्कस किया। तो ठीक कहते हैं ना कि अपने पिताजी के नक्शे कदमों पे सब चलना चाहते हैं, तो उसी तरह जवाहरलाल नेहरू जी अपने पिताजी मतलब motilal nehru जी के नक्शे कदम पर चले और जो जो motilal nehru जी ने किया अपने करियर को लेकर के या फिर अपने पॉलिटिक्स करियर को लेकर के, वो सारी उनके पद चिन्हों पर चलकर जवाहरलाल नेहरू ने उसे कंटिन्यू किया था। चलिए तो बढ़ते हैं, तो क्या कुछ रहा है इनके बारे में जानने के लिए, तो चलिए देखते हैं। तो जैसा कि आपको पता है motilal nehru जो थे ये एक प्रख्यात वकील थे, मतलब और उस समय पे मैं आपको बता दूं मोती जवाहरलाल नेहरू को आप जानते हो, उनके भी ये पिताजी थे। और उस समय पर जब इन्होंने वकालत की थी तो आप सोचिए कि उस समय पर इनकी क्या इंपॉर्टेंस रही होगी। और वो भी तब और मज़ेदार होता है जब इन्होंने इंडिया से नहीं बल्कि विदेश से वकालत की थी। उस समय पर विदेश से वकालत की थी और साथ ही जो सबसे प्रतिष्ठित पढ़े लिखे लोग थे इंडिया में, उन गिने चुने लोगों में इनका नाम आता था motilal nehru जी का। और काफ़ी अच्छी वकालत की प्रैक्टिस भी आकर के इन्होंने इंडिया में की थी, काफ़ी अच्छा नाम भी कमाया था वकालत में। तो ये काफ़ी फेमस वकील थे। वकील के साथ साथ अगर मैं बात करूं तो कुशल राजनीतिज्ञ भी थे, होंगे ही, है ना। राजनीति में इनका काफी बड़ा योगदान रहा है। तो एक कुशल राजनीतिज्ञ थे और साथ ही एक स्वतंत्रता सेनानी भी थे, क्योंकि भारतीय स्वतंत्रता में, भारत की जो स्वतंत्रता के लिए लड़ाई हुई, जो स्वतंत्रता आंदोलन हुए, उन सब में भी इन्होंने एक बहुत ही अहम भूमिका निभाई थी। चलिए आगे इनके बारे में जानेंगे और क्या कुछ है। तो जैसा कि आपको पता है भाई, वे भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के पिताजी थे। बिल्कुल ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है कि भारत के पहले प्रधानमंत्री थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, ठीक है, और उनके पिता थे ये motilal nehru. आगे इनके बारे में बताऊं तो देखो, स्टार्टिंग में स्वतंत्रता संग्राम जो हुए थे उनमें काफी बड़ा योगदान इन्होंने दिया था। स्वतंत्रता संग्राम में काफी बड़ा योगदान दिया, बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और बहुत कुछ इन्होंने बदला भी था उस समय पे। हम एक एक करके देखेंगे कि किस तरह का इनका योगदान रहा स्वतंत्रता संग्राम में। तो देखिएगा, इसी के साथ सबसे बड़ी चीज देखो, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि पंडित जवाहरलाल नेहरू जो हैं वो छह बार, छह बार कांग्रेस के अध्यक्ष बन चुके थे, राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे छह बार। उसी तरह से ये भी दो बार उसके अध्यक्ष बन चुके थे, ठीक है। तो साफ-साफ आपको दिख रहा है कि वे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सक्रिय नेता थे और 1919 से 1920 और 1928 से 1929 तक कांग्रेस के अध्यक्ष भी रहे। जैसा कि मैंने बताया कि भाई इनके जो पुत्र जी थे जवाहरलाल नेहरू, वो छह बार कांग्रेस के अध्यक्ष रहे और ये लगातार, लगातार तो नहीं लेकिन ये दो बार कांग्रेस के अध्यक्ष रहे, ठीक है। चलिए आगे इनके बारे में, इनके जीवन से जुड़ी कुछ विशेष चीजें जो हम यहाँ पर जानेंगे। तो जैसा कि आपको पता है, इनका जन्म जो है 6 मई को, 6 मई 1861 को इनका जन्म हुआ था। कहां पर हुआ था? आगरा शहर में। हम क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि आगरा उत्तर प्रदेश का ही एक हिस्सा है और इसीलिए जैसा कि हमने बताया कि यूपी की एक फेमस पर्सनैलिटीज की ये सीरीज चलाई गई है और ये भी इनका जन्म भी कहां पर, आगरा में हुआ था, इसलिए हम इनके बारे में पढ़ रहे हैं। तो देखिएगा, तो 6 मई 1861 को आगरा में इनका जन्म हुआ। इनके पिता का नाम था गंगाधर। क्या था इनके पिता का नाम? पिता का नाम इनके गंगाधर था। और अगर मैं बात करूं इनकी माता का नाम क्या था, तो आप देख पा रहे हैं माता का नाम था इंद्राणी। पिताजी का नाम था गंगाधर, माता का नाम था इंद्राणी और पत्नी का नाम था स्वरूपा रानी, है ना, जो कि हमने लास्ट क्लास में बताया था आपको कि जवाहरलाल नेहरू की माता जी का नाम। तो इनकी पत्नी का नाम क्या था? स्वरूपा रानी। आगे इनके बारे में जानेंगे कुछ और चीजें। तो जैसा कि आपको पता है पश्चिमी शिक्षा, मैंने बिल्कुल स्टार्टिंग में बताया कि पश्चिमी शिक्षा पाने वाले प्रथम पीढ़ी के गिने चुने भारतीयों में से एक थे। मतलब उस समय पर इतने बड़े लेवल पर इन्होंने पढ़ाई की थी। उस समय पर देश में कोई इतना पढ़ा लिखा नहीं हुआ करता था और ना ही इतनी ज्यादा लोगों को सुविधाएं मिलती थी। तो क्या है भाई, तो इन्होंने बहुत ही एक प्रतिष्ठित व्यक्ति थे, क्योंकि बहुत जब इंडिया में बहुत गिने चुने लोग जो थे पढ़े लिखे थे उनमें इनका नाम शुमार था। बात करूं तो जब इनका जन्म हुआ था 1861 में, तो इनके जन्म के तीन महीने पहले, इनके जन्म के तीन महीने पहले ही इनके पिताजी की मृत्यु हो गई थी और जिसके बाद इनके जो मामा जी वगैरह थे उन सब ने इनको पाल पोस कर बड़ा किया था। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं इनके बारे में और जानेंगे। तो इलाहाबाद के, जब इन्होंने अपनी शुरुआती शिक्षा स्टार्ट की तो इलाहाबाद के मेयोर केंद्रीय महाविद्यालय, इलाहाबाद का एक कॉलेज था जो कि इस समय पर क्या है, इस समय पर वो प्रयागराज बन चुका है इलाहाबाद, ठीक है ना। तो इलाहाबाद का एक कॉलेज था जिसका नाम था म्योर केंद्रीय महाविद्यालय, जहां पर इन्होंने अपनी शिक्षा की, बीए की शिक्षा की, लेकिन बीए के जो अंतिम ईयर था उसमें ये ड्रॉप आउट इन्होंने कर दिया और उसका ये एग्जाम नहीं दे पाए थे। ठीक है, खैर कोई बात नहीं, आगे चल के इन्होंने वकालत की पढ़ाई की, तो ऐसे तो हम जज नहीं कर सकते इनकी शिक्षा को। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे आपको इनके बारे में बताऊंगी। तो उसके बाद इन्होंने बिल्कुल जैसे कहते हैं ना, आपने देखा होगा वो अमिताभ बच्चन की एक मूवी थी, उसका नाम मुझे याद नहीं आ, कभी खुशी कभी गम, उसमें उसका एक डायलॉग था बड़ा फेमस हुआ था, परंपरा परंपरा। तो वैसे ही परंपरा ही इनके यहाँ चल रही थी। जैसा कि मैंने आपको जवाहरलाल नेहरू जी के केस में भी बताया था कि उन्होंने भी कैम्ब्रिज के बार एट लॉ से पढ़ाई की और इन्होंने भी कैम्ब्रिज के बार एट लॉ से पढ़ाई की थी। पहले इन्होंने की, बाद में इनको लगा कि यार नहीं कॉलेज यूनिवर्सिटी अच्छी है, तो अपने पुत्र को भी वहां पे इन्होंने पढ़ाई के लिए भेजा था, है ना। तो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के बार एट लॉ कॉलेज से इन्होंने उपाधि हासिल की, अंग्रेजी न्यायालय में अधिवक्ता के रूप में कार्य प्रारंभ किया था, है ना। अंग्रेजी न्यायालय में अधिवक्ता के रूप में, एक लॉयर के रूप में इन्होंने काम स्टार्ट किया धीरे धीरे। ठीक है, आगे क्या हुआ, आगे motilal nehru की पत्नी का नाम स्वरूपा रानी था, स्टार्टिंग में बता दिया, और जवाहरलाल नेहरू इनके एकमात्र पुत्र थे। एकमात्र पुत्र का मतलब ये नहीं कि इनके केवल पुत्र ही थे, एक और कोई नहीं था भाई, इनकी दो पुत्रियां भी थी, है ना। इनके केवल एक पुत्र नहीं थे बल्कि इनकी दो पुत्रियां भी थी। तो आगे मैं बात करूं तो इनकी एक पहली पुत्री जो थी उसका नाम था विजय लक्ष्मी पंडित। ठीक है, बाद में जिन्हें विजय, मतलब बेसिकली नाम जो था वो पहले फेमस थी विजय लक्ष्मी के नाम से और बाद में इनको विजय लक्ष्मी पंडित के नाम से जाना गया। इनकी दूसरी पुत्री जो छोटी बेटी थी उनका नाम था कृष्णा, बाद में उनको कृष्णा हटी सिंह के नाम से जाना गया था। कृष्णा हटी सिंह के नाम से काफी ज्यादा वो फेमस हुई थी। आगे इनके बारे में मैं आपको कुछ और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स बताना चाहूंगी, तो मैं आपको यहाँ पर बताती हूँ। <clears throat> ठीक है, तो मैं आपको यहाँ पर इनके बारे में बताना चाहूंगी कि भाई 6 फरवरी 1931 को लखनऊ में motilal nehru का निधन हो गया था। ठीक है, जन्म कहाँ हुआ था? आगरा में 1861 में, और मृत्यु हुई थी कब? 1931 में, और कहां पर हुई थी? तो लखनऊ में इनकी मृत्यु हुई थी। तो इनका जन्म और मृत्यु दोनों ही उत्तर प्रदेश में हुई थी। तो वैसे ही ये इतने ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं इस पर्टिकुलर चीज के लिए। आगे इनके बारे में स्वतंत्रता संग्राम जो हुए थे, बड़े-बड़े स्वतंत्रता संग्राम, उसमें क्या योगदान रहा इनका, क्या कुछ इन्होंने नया किया और किस तरह से उसमें पार्टिसिपेट किया, इसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। क्लियर है सबको सारी चीजें? चलिए, तो जैसा कि आपको पता है पश्चिमी रहन सहन और विचारों से ये काफी ज्यादा प्रभावित थे। भाई फॉरेन से पढ़ के आए थे, तो स्वाभाविक सी बात है कि थोड़ा सा इनका जो थॉट प्रोसेस होगा वो बिल्कुल अलग होगा बाकियों के कंपैरिजन में, या यूं कहूं कि बाकी इंडियंस के कंपैरिजन में इनका जो थॉट प्रोसेस है अलग होना ही था। तो ये काफी ज्यादा जो पश्चिमी रहन सहन था उससे ज्यादा बहुत ज्यादा ही प्रभावित हुए थे। लेकिन लेटर कुछ समय बाद इनको रियलाइज हुआ, ये गांधी जी से मिले और गांधी जी से मिलने के बाद इनको लगा कि नहीं यार, हमें स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लेना चाहिए, हमें भारत की राजनीति में इनका इंटरेस्ट जगा था गांधी जी से मिलने के बाद, और इन्होंने भाई भाग भी लिया था। गांधी जी के संपर्क में आने के बाद उनके जीवन में एक बड़ा परिवर्तन आया, जैसा कि मैंने आपको बता दिया भाई, काफी लाइफ इनकी चेंज हुई थी। आपकी जिंदगी में कोई ना कोई ऐसा व्यक्ति जिंदगी में एक बार जरूर आता है जिसके बाद आपकी लाइफ 360 डिग्री पलट जाती है। वो कभी पॉजिटिव भी हो सकती है, कभी नेगेटिव भी हो सकती है ना। तो जब ये गांधी जी से मिले थे तो इनकी लाइफ पॉजिटिव तरीके से 360 डिग्री क्या हो गई थी, पलट गई थी, मतलब कि काफी ज्यादा पॉजिटिव चीजें आई। वहां से इन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में इंटरेस्ट लेना चालू किया था और स्वतंत्रता आंदोलन में पार्टिसिपेट करना चालू किया। आगे बात है 1919 में, कब की बात है? बात है 1919 की। 1919 में अमृतसर का जलियांवाला बाग गोलीकांड, जो कि भाई कितना फेमस था अपने आप में, मतलब आप सोच भी नहीं सकते। जलियांवाला बाग गोलीकांड जो है अपने आप में इतना फेमस था। जब आपने वो कहानी तो सुनी होगी history में कि भाई अंग्रेजों ने बुलाया, कि बोला हाँ तुम्हारी शर्तें मानेंगे, ये करके एक पर्टिकुलर प्लेस प्लेस था अमृतसर में, वहां पर उनको बुलाया गया, लोगों को बुलाया गया और उसके बाद उसके गेट्स को लॉक लगा करके सरेआम, मतलब कहते ना, निर्मम हत्या कर दी गई थी लोगों की, है ना। बहुत बड़ा कांड था जलियांवाला बाग हत्याकांड। अक्सर आप पेपर में पढ़ते हैं, अक्सर आप उसके बारे में सुनते हैं और मतलब बहुत सारा बहुत कुछ पढ़ा होगा आपने। तो 1919 में जो वो जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था उसमें इन्होंने क्या किया था, उसमें इन्होंने इंटरेस्ट लिया था, ठीक है। के बाद वकालत छोड़कर भारत के स्वतंत्रता संग्राम में कार्य करना प्रारंभ किया। जब वो कांड हुआ तो ये काफी ज्यादा आहत हुए, इनको बहुत दुख हुआ कि यार हमारे इतने साथी मर गए, है ना, इतना कुछ इनको झेलना पड़ा। और वहीं उसी कदम से इन्होंने क्या की, वकालत छोड़ दी। और वकालत को छोड़ करके, मतलब जो, जबकि इनकी वकालत काफी अच्छी चल रही थी उस समय पर, मतलब आप बिलीव नहीं करोगे, इनको फॉरेन से भी केसेस लड़ने के बहुत ऑफर आते थे और ये अक्सर फॉरेन जाकर के केस लड़ा भी करते थे, लेकिन मतलब बहुत अच्छी कमाई चल रही थी इनकी। उसके बावजूद इन्होंने जब ये कांड हुआ और उससे ये काफी ज्यादा आहत हुए और वो हृदय परिवर्तन के बाद इन्होंने क्या किया कि अपनी वकालत को छोड़ करके और स्वतंत्रता सेनानी के रूप में अपने आप को पेश किया कि अब हम एक स्वतंत्रता सेनानी है ना, वकालत को इन्होंने छोड़ दिया। आगे देखिएगा 1923 की बात है, बात है 1923 में देशबंधु, ठीक है, बात है 1923 में क्या हुआ था, देशबंधु चितरंजन दास के साथ मिलकर इन्होंने एक पार्टी की स्थापना की थी और उस पार्टी का नाम क्या था पता है? उस पार्टी का नाम था स्वराज पार्टी। सुना ही होगा कहीं ना कहीं, कभी ना कभी उस पार्टी के बारे में सुना होगा। तो बात है 1923 की, देशबंधु चितरंजन दास के साथ मिलकर के इन्होंने एक पार्टी की स्थापना की और जिसे लेटर बाद में नाम दिया गया स्वराज पार्टी। उस पार्टी का नाम क्या था? स्वराज पार्टी था। क्लियर है सभी को? ओके, कांग्रेस पार्टी से अलग होकर के, और सबसे बड़ी चीज क्या है भाई, ये कांग्रेस पार्टी से अलग होकर के इन्होंने पार्टी बनाई थी स्वराज पार्टी, अपनी खुद की पार्टी, कांग्रेस पार्टी से अलग होकर के।
आगे देखिएगा स्वराज पार्टी के जरिए इन्होंने क्या किया, अब उस पर्टिकुलर पार्टी के जरिए इन्होंने क्या किया था ये जानने वाली बात है आपकी, है ना। तो स्वराज पार्टी के जरिए इन्होंने जो भी लेजिस्लेटिव, सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली पहुंचे और बाद में विपक्ष में जो थे उनकी जमकर इन्होंने क्या की, आलो आलोचना की, है ना, जमकर विपक्ष में आलोचना की, अपने आइडियाज रखे इन्होंने। अब इतने पढ़े लिखे थे तो स्वाभाविक सी बात है कि इन्हें एक अच्छा एक्सपीरियंस रहा होगा दुनियादारी का, तो काफी ज्यादा उससे प्रभावित हुए और जो भी विपक्ष में लोग थे, विपक्ष के लोगों को कह, अगर सीधे शब्दों में बोलूं तो जमकर खिंचाई की उनकी, है ना, काफी ज्यादा आलोचना की, अपने विचार व्यक्त किए, जबरदस्त कानूनी ज्ञान के कारण सरकार के कई कानूनों की जमकर आलोचना की, क्योंकि इनको था ही वका, वकील थे भाई, इन्होंने वकालत कर रखी थी वो भी विदेश से, तो इनको कानून का एक अच्छा तौर तरीका पता था, एक अच्छा नॉलेज था। जब उन तब जाकर के उन्होंने विपक्ष में जो पार्टीज थी उनके साथ उनके जो भी नियम कानून थे उनकी आलोचना की कि नहीं ये नहीं ये सही है, ये नहीं ये सही है, ठीक है, ये सब बताया गया, ठीक है। आगे बात करूंगी 1928 की बात है। उसके बाद क्या हुआ, 1928 में कोलकाता अधिवेशन जो हुआ था उसमें कांग्रेस की अध्यक्षता इन्होंने की थी, है ना। बात है 1928 में जो कोलकाता अधिवेशन हुआ था वहां पर इन्होंने कांग्रेस की अध्यक्षता की, कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में इनको वहां पर चुना गया था, ये आपको जैसा कि लगा है। और आगे चल करके इन्होंने एक अखबार भी निकाला, इंडिपेंडेंट अखबार, है ना, इन्होंने अपना एक इंडिपेंडेंट अखबार भी निकाला था, ठीक है। तो ये को काफी कुछ इनके बारे में जानने योग्य बात थी जो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग थी। आगे इनके बारे में बात करूं अगर मैं तो विगत वर्षों के क्वेश्चन आते हैं, लेकिन क्वेश्चन के पहले कुछ चीजें आपको बताना चाहूंगी। अगर मैं बात करूं तो देखो आप सभी जानते हो कि जब भी मैं ये बोलूं या आप कभी ये सुनो कि भाई संविधान किसने बनाया, तो कहीं ना कहीं एक नाम आपके सबसे ऊपर आता है कि भाई भीमराव अंबेडकर। अगर संविधान की बात होती है तो शक्ल एक ही दिखाई देती है, भीमराव अंबेडकर। लेकिन शायद आप में से बहुत सारे लोगों को ये बात नहीं पता होगी, और नहीं पता होगी तो मैं यहाँ बताने ही बैठी हूं कि फर्स्ट एवर अपने इतिहास में पहली बार भारत में जो संविधान की रिपोर्ट तैयार हुई थी, जिसे नेहरू रिपोर्ट कहा जाता है, वो रिपोर्ट motilal nehru के द्वारा ही तैयार की गई थी, ठीक है। तो फर्स्ट एवर इंडियन रिपोर्ट जो तैयार की गई थी संविधान के लिए, एक रिपोर्ट तैयार हुई थी और वो motilal nehru के द्वारा उस रिपोर्ट को तैयार किया गया था। और उस रिपोर्ट में पहली बार खुलकर ये बात कही गई थी कि हमें अपना देश चाहिए है, और आज़ादी की, मतलब अगर सीधे शब्दों में बोलूं तो आज़ादी की खुलकर मांग की गई थी, है ना। नेहरू रिपोर्ट, सीधा पेपर में अगर क्वेश्चन आता है नेहरू रिपोर्ट किसके द्वारा तैयार की गई, तो याद रखिएगा motilal nehru के द्वारा तैयार की गई थी। और वो रिपोर्ट थी जिसमें पहली बार खुलकर के बोला गया था कि हमें आज़ादी चाहिए या आज़ाद देश की, भारत एक आज़ाद देश हो, इसकी मांग की गई थी इसी में। इनके बारे में एक और मैं आपको इंटरेस्टिंग फैक्ट बताना चाहूंगी। वो फैक्ट ये है बच्चा कि इन्होंने 1900 के समय पर, ये तो 28, 23, 31 सबकी बात हमने कर ली, लेकिन बात करते हैं 1900। साल 1900 में इन्होंने एक घर खरीदा था जिसका नाम था आनंद भवन। और कैन यू इमेजिन वो घर कितने में खरीदा था? वो घर खरीदा था इन्होंने 19,000 में। सोचो, मतलब उस समय के 19,000 ले लो तो आज के मेरे को लगता है 19 करोड़ होंगे, ठीक है। क्योंकि जहां पर भाई हमारे, अगर आप अपने दादाजी के पास जाओ उनसे पूछो तो वो बताएंगे कि उनको, सॉरी, उनको रुपए में 2 रुपए 3 रुपए ऐसे उनको सैलरी दिया जाती थी। सोचो जिनकी सैलरी 2-3 रुपए होती थी उस जमाने में 19,000 का घर खरीदना मतलब इट्स नॉट अ जोक, अपने आप में बहुत बड़ी बात है। तो साल 1900 में इन्होंने एक घर खरीदा था, 19,000 रुपए का घर खरीदा था। कैन यू इमेजिन, मतलब अपने आप में बहुत बड़ी बात है, ठीक है। और ये घर इन्होंने कहाँ पर, इलाहाबाद में, इलाहाबाद में ये घर खरीदा था जिसको इन्होंने नाम दिया था आनंद भवन। उसको मतलब बहुत ही बंजर था, उसको फिर अपने तरीके से इन्होंने रेनोवेट करवाया, उसको नाम दिया आनंद भवन। लेकिन आगे चल करके, आगे चल करके क्या हुआ कि आगे चल करके थोड़ा सा समय गुजरा और थोड़े से समय गुजरने के साथ ही इंदिरा गांधी ने इस आनंद भवन को क्या कर दिया था, अ, सरकार को दे दिया था, सौंप दिया था सरकार को। और बाद में वहां पे जाकर के, अ, म्यूजियम बना, बेसिकली बोला जाए तो क्या बना, वहां पे जाकर के उस आनंद भवन को क्या बना दिया गया, म्यूजियम बना दिया गया था, ठीक है। बाद, बाद में उसे म्यूजियम की सूरत दे दी गई थी। तो इंदिरा गांधी ने इस आनंद भवन को किसको, सरकार को सौंप दिया था, ठीक है। तो ये तो रही कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स इनके बारे में, ठीक है, जो आप में से शायद बहुत सारे लोगों को ना पता हो, और नहीं पता तो कोई बात नहीं, हम तो बताने ही बैठे हैं, ठीक है। तो ये कुछ कहानी थी motilal nehru जी की अनकही दास्तान, जो कि मैंने आपको यहाँ पर बताई। अब हम ये देखेंगे यहाँ पर कि भाई किस तरह के क्वेश्चन जो आपके, अ, एग्जाम में विगत वर्षों में पूछे गए हैं इन पर्टिकुलर शख्सियत से संबंधित। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने आता है कि निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है, है ना। एक जोड़ी आपको यहाँ पर बनाने के लिए दी गई है और आपको बताना है ये जोड़ी मिला करके कि इस जोड़ी में क्या-क्या है जो कि सुमेलित नहीं है। एक मिनट रुकिएगा, मैं पेन ढूंढ रही थी, है ना। तो सबसे पहले देखो कौन सी सुमेलित नहीं है, मतलब रिपोर्ट बेसिकली इन्होंने बोली है कि कौन सी रिपोर्ट जो है इनमें से गलत है। यहाँ पर कुछ लोग दिए हैं और उन उनके द्वारा तैयार की गई रिपोर्ट दी गई है, लेकिन इसमें से एक रिपोर्ट गलत है, वो कौन सी रिपोर्ट है वो यहाँ पे पूछा गया है, ठीक है। तो motilal nehru nehru रिपोर्ट, महात्मा गांधी चंपारण आंदोलन, S C Bose forward bloc, M A Jinnah खिलाफत आंदोलन। तो इनमें से जिसने जो स्टार्ट किया उसमें से एक जोड़ी गलत है। तो एक जोड़ी गलत कौन सी है वो देख लेते हैं। तो भाई वो है एम ए जिन्ना खिलाफत आंदोलन, है ना। एम ए जिन्ना जो है इनका खिलाफत आंदोलन से कोई लेना देना नहीं है। एक मिनट में पेन थोड़ा सा सिलेक्ट कर लूँ। हाँ ये चल क्यों नहीं रहा है, चलो कोई बात नहीं, ये नहीं चल रहा तो इग्नोर करते हैं ना, हमें आंसर चाहिए था वो मिल गया। तो motilal nehru नेहरू रिपोर्ट बिल्कुल सही है, एम के गांधी चंपारण आंदोलन से संबंधित है बिल्कुल सही है, S C Bose forward bloc से संबंधित है, लेकिन एम ए जिन्ना का संबंध खिलाफत आंदोलन से नहीं है। उसी तरह से दूसरी बात करूं तो motilal nehru और सी आर दास द्वारा 1923 में गठित पार्टी का नाम क्या था। देखो बहुत ही बड़े बड़े शब्दों में बार बार मैंने आपको उस पार्टी का नाम मेंशन किया था, तो मुझे नहीं लगता कि आपको थोड़ा सा भी सोचना चाहिए आंसर करने से पहले। Independence party, Ghadar party, Swaraj party या इंडियन नेशनल पार्टी। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि स्वराज पार्टी था उसका नाम, जो पार्टी किन दोनों को मिलकर के उस पार्टी की स्थापना की गई थी, तो motilal nehru ने सी आर दास के साथ मिलकर के 1923 में एक पार्टी का गठन किया। याद रखिएगा, कांग्रेस से अलग होकर के पार्टी का गठन किया गया था और नाम दिया गया था स्वराज पार्टी। क्लियर है सभी को? तो ये थी motilal nehru के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें। तो चलिए मिलेंगे हम नेक्स्ट क्लास में, अभी के लिए बस इतना ही। थैंक यू सो मच। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में एक नई शख्सियत के साथ। तो तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए, जुड़े रहिए हमारे साथ। एंड हम्बल रिक्वेस्ट है कि कमेंट करके जरूर बताइए, अपने वैल्यूबल कमेंट जरूर करिए इस सेशन में। देखो यार, कमेंट करने में क्या ही जाता है, आखिर आप वीडियो देखते हो तो अननेसेसरी वीडियो जब देखते हो कभी तो उस पर भी अपने विचार व्यक्त करते हो ना, तो ये तो आपके काम की चीज़ है, इस पे तो आपका विचार व्यक्त करना बनता है, है कि नहीं? तो कमेंट करके जरूर बताइएगा सेशन कैसा लगा और अगली बार आप किस शख्सियत के बारे में जानना चाहते हैं वो भी कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो अगली बार हम उस शख्सियत की डिटेल के साथ आएंगे, ठीक है, उस इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज की डिटेल्स के साथ आएंगे। तो अभी के लिए बस इतना ही, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय Bharat, thank you so much, thanks a lot.